हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखने वाले React 19 न्यू Hook. जी हाँ गाइस, तो आपके मन में आ रहा होगा कि कौन सा ये नया हुक हो सकता है, तो बताना चाहूँगा गाइस वो है आपका new use hook. आपने आई मीन आपने अगर बाकी के वीडियोस या बाकी कहीं जगह पे रीड किया होगा तो आप में से बहुतों ने शायद एज अ न्यू हुक, जिसको हम use hook बोलेंगे, मतलब इसका जो हुक का नाम ही सिर्फ यूज़ है। सो गाइस आप देख सकते हो कि मैंने इवन कल की वीडियो में एक चीज़ आपको बहुत क्लियर बताई थी, that is अगर आप कोई भी हुक क्रिएट करते हो तो एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रूल ये है, we need to have use as a prefix. मतलब आपको यूज जो ये कीवर्ड है ना एज अ प्रीफिक्स use करना पड़ता है। प्रीफिक्स मतलब स्टार्टिंग में ऐड करना पड़ता है, यूज स्टेट, यूज इफेक्ट। उसी तरीके से इन्होंने एक नया हुक बना दिया जिसका नाम ही सिर्फ यूज है, है ना। अब ये जो यूज है, अगर आप इसका जो एक्चुअल डॉक्यूमेंटेशन है React डॉट डेव में, जो कि वर्जन 18.3.1 बता रहा है, उसमें बता रहा है ये, आप देखो एपीआई रेफरेंस के अंदर एज एन एपीआई बता रहा है वो। लाइक like, हम इसको एज ए use hook बोलते हैं, बट ये एक हुक ना होके लाइक एपीआई के अंदर है, जो कि अभी अपने कैनरी स्टेज पे है। And the best part about use API कह लीजिए या use hook, it doesn't matter for the time being now, क्योंकि लाइक like, ये तो आपको एपीआई बोल रहा है, बट बहुत सभी लोग उसको हुक बोलते हो। आप क्या एग्जैक्टली React जिन्होंने बनाया, React डेवलपर्स में जो काम कर रहे हैं उनके ऊपर है कि वो लोग इसको एक्चुअल में क्या बोल रहे होंगे, ठीक है। बट एक चीज़ बहुत क्लियर देख सकते हो, that is ये जो यूज़ है ना is a React API. यहाँ पे इन्होंने एपीआई कहा, तो हम इसको एपीआई बोलेंगे फिर। That lets you read the value of a resources like a promise or a context. तो हम useContext hook use करते हैं, राइट। इवन मैंने कल की वीडियो में भी useContext hook के बारे में बताया था, एंड एक 90% डेवलपर्स मिस्टेक करते हैं, वो वीडियो भी मैंने आपको बताया यहाँ पे। ये वीडियो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लाइक ये हालांकि सभी इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है, सारे इंपॉर्टेंट है, बट uh, अब क्या हो गया ना, जब से ये यूज़ एपीआई आया है तो इनका कहने का मतलब है कि अब आप useContext hook का यूज़ मत करो, इंस्टेड यूज़ use hook या यूज़ एपीआई। क्यों? देखो, call use in a component to read the value of a resources like a promise और अ कॉन्टेक्स्ट। लाइक हम कैसे रीड करते थे ना, ये कहीं ना कहीं होगा ये, हाँ देखो यहाँ पे बता रहा है। आप यहाँ पे एक चीज़ देख सकते हो, ये वाला एक पार्ट जहाँ पे या इतना अगर आप देख लोगे तो आपको पूरा आइडिया आ जाएगा क्या हो रहा है। And I think the best way to learn React is like आप React dev, React dot dev जो उनका ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन उसको रीड कर सकते हो। रीडिंग बता भी रहा है कॉन्टेक्स्ट विथ यूज। देखो ना, when a context is passed to the use it works similarly to use context. I hope आपको एग्जैक्टली आइडिया है ये यूज कॉन्टेक्स्ट किसे कहते हैं। देखो ना, एक चीज इंपॉर्टेंट है, ये जो यूज कॉन्टेक्स्ट है must be called at the top level of your component. हर एक हुक को हमें टॉप लेवल पे ही कॉल करना पड़ता है। यूज, ये जो नया यूज एपीआई है can be called inside conditional. Oh my god, जैसे इफ के अंदर आप इसको यूज कर सकते हो, लूप्स के अंदर आप इसको कॉल कर सकते हो, like for loop. Use is preferred over useContext because it is more flexible.
ये ये लोग खुद बोल रहे हैं कि यूज़ को अब आप यूज़ करना स्टार्ट कर दो instead of use context because it's more flexible. And बहुत ही ज़्यादा मतलब इतना जो मैंने कुछ बताया, अगर मैं अभी आपका प्रैक्टिकल दिखाऊंगा ना, आप मेरे को गाली करोगे, बोलेगा मेरा टाइम वेस्ट कर दिया। क्यों, मैं आपको बताता हूँ। देखो ना, ये था हमारा कोड, ठीक है, जिसके चलते आपको आपका आउटपुट कुछ जो इस तरीके से दिखाई दे रहा है। We have one component, another component, another component, and तीनों में मैंने ये दिखाया कि प्रॉप ड्रिलिंग से आप कैसे बच सकते हो एंड useContext Hook की मदद से कैसे डेटा बहुत ईजिली बिना किसी को डिस्टर्ब करे आप गेट कर सकते हो। मैंने कस्टम हुक की भी बताया आपको। अब बस आपको पता क्या करना है, जहां आपने useContext Hook का यूज़ किया है बस उसके बदले आपको यूज़ यूज़ करना है, ख़त्म। बस यही है, यही और कुछ भी नहीं है। यूज़ कॉन्टेक्स्ट के बदले अब आपको खाली use hook या यूज़ एपीआई को use करना है एंड ऑब्वियसली आपको इसको भी इंपोर्ट करना पड़ेगा फ्रॉम योर React लाइब्रेरी। एक काम करता हूँ गाइस, इसको मैं एक काम करता हूँ इस तरीके से कमेंट कर देता हूँ आप लोगों के लिए। And import we have to have this create context and then use from our React library, simple, ठीक है, या दिस इज इट, बस खत्म गाइस। मैंने कहा ना जब मैं कोड दिखाऊंगा आप बोलोगे अब इतना मेरा टाइम वेस्ट कर दिया, बट इन रियलिटी आपने देखा यूज़ कॉन्टेक्स्ट के बदले अब आपको खाली यूज़ जो एपीआई उसको यूज़ करना है। या अगर इसको मैं जितना भी रिफ्रेश करूँ मुझे डेटा आना सेम ही है। अब इसका एडवांटेज क्या है, जैसे कि अभी उन्होंने बताया कि आप useContext Hook को किसी कंडीशंस के अंदर यूज़ नहीं कर सकते थे, बट यस ये जो use hook है उसको हम कंडीशन के अंदर एटलीस्ट यूज़ कर सकते हैं। Let's check it out. For example ये मेरा अबाउट वाला कंपोनेंट है, सो सर्विसेज या here we have this about component, ठीक है। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी इसको यूज़ किया हुआ है, ठीक है। एक काम करता हूँ, इसके बदले मैं चाहूँ तो डायरेक्टली इस तरीके से भी कॉन्स्ट, ये जो दो चीज़ों दो चीज़ है इनको मैं कॉपी एंड यहाँ पे मैं डायरेक्टली इस तरीके से useContext Hook and then मेरा वो जो मेन कॉन्टेक्स्ट है that I I mean that is my bio context, ठीक है। इस तरीके से मैं ये यूज़ कर सकता था। फिलहाल अभी के लिए इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है। अभी इन जनरल ये अगर मैं करता हूँ तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, तब भी एकदम परफेक्ट है। लाइक useContext Hook की मदद से मैंने गेट की इस, देन मैंने क्या किया था आपको बताया था कि आप कस्टम हुक की मदद से कैसे कर सकते हो, वो मैंने आपको दिखाया था। तो फिलहाल मैंने अभी कस्टम हुक को कमेंट कर दी है and normal useContext Hook की मदद से आप कैसे गेट कर सकते हो वो मैंने आपको दिखाया। ऑलराइट, अब हमें देखना है क्या यूज़ एपीआई है ना, मेन तो वही है। अब अगेन मैं अगर आपको ये बताऊं, फिर से आप मुझे गाली करोगे ये बताने के लिए कि यूज़ कॉन्टेक्स्ट नहीं खाली use hook करो, आई मीन बस खाली आप यूज़ लिख दो, सब कुछ सेम रहेगा। खाली आप इसको हटा के यूज़ लिख दो। अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, ये देखो, अब मैं क्या करूँ बताओ, इसमें React ने बना के ही ऐसा दिया कि यूज़ कॉन्टेक्स्ट के बदले यूज़ कर दो। बस इसका फ़ायदा भी ये है ना, कल के दिन लेट से आप कंडीशन एक है, फिलहाल अभी मेरे पास कोई कंडीशन तो है नहीं, बट मैं खुद से एक बना लेता हूँ, कॉन्स्ट इक्वल टू ट्रू कर देता हूँ मैं, ठीक है, मतलब ये ट्रू है, बाय डिफ़ॉल्ट ऑलवेज ट्रू ही रहेगा। एंड मैं यहाँ पे न्यू हुक कर देता हूँ, ठीक है। एंड मैं काम करता हूँ, ये वाला जो पर्टिकुलर पार्ट है इसको मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट। एंड फिलहाल अभी इसको ना मैं कुछ नहीं करता, यहाँ पे मैं कॉन्टेक्स्ट कर देता हूँ फिर से। अब आप एक चीज़ ना बहुत ध्यान से देखना, the moment, अभी तो आपको ये देखो इस तरीके से लाल दिख रहा है, अगर मैं हवर करता हूँ, ठीक है, एंड इस तरीके से अगर मैं लेके चलता हूँ, ऑल राइट, थोड़ा सा कम में, हाँ ठीक है, ये वाला पार्ट परफेक्ट। देखो React hook use context is called conditionally, देखा ये इसने खुद बोल दिया कि यहाँ पे हमारा ये जो useContext hook है ये कंडीशनली कॉल हो रहा है एंड ये बिल्कुल भी अलाउड नहीं करता React useContext hook को इस तरीके से यूज़ करने के लिए, तो ये हम नहीं कर सकते। बट हमने जब अभी पढ़ा कि हाँ चलो एटलीस्ट मैं यूज़ यूज़ कर सकता हूँ, ये देखो इसमें कोई मुझे एरर नहीं आ रहा, कुछ भी नहीं आ रहा है, खाली मुझे यहाँ पे इस तरीके से एरर आ रहा है, बता रहा है all destructors elements are unused and इस तरीके से हम इसको नहीं कर सकते। इसका करने का तरीका मैं बताता हूँ। आप ये जो my name and my age है आप पहले ही ऐसे भी कर दो, हालांकि बहुत सारे तरीके हैं बट ये अभी भी लाइक परफेक्ट तरीके से गाइस स्टेबल रिलीज नहीं हुआ है, तो मैं जस्ट आपको बता रहा हूँ। आप यहाँ पे इस तरीके से कर दो, ख़त्म, ये एक हटा दो, बस हो गया आपका ये काम, बस हो गया है ना। अब इसको मैं कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये देखो अब आपको लग रहा होगा ये जो तरीके से मैंने इसको किया है, आई I mean mean, ये जो मेरा यूज़ एपीआई कह लीजिए, उसको मैं जो यूज़ कर रहा हूँ इनसाइड if condition, तो uh, क्या हो अगर मैं यूज़ कॉन्टेक्स्ट यूज़ करता हूँ, what if let's go with use context, ऊपर पे हमने उसको गेट कर लिए। ये देखो गाइस चाहे कुछ भी हो जाए, मैंने आपसे क्या कहा था, यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो, फिर से वही चीज़ है कि React hook use context is called conditionally, चाहे कुछ भी कर लो आप हुक को कंडीशंस के अंदर यूज़ ही नहीं कर सकते, चाहे कोई भी हुक हो, ठीक है। बट यहाँ पे अब आप देख सकते हो एटलीस्ट अगर वो यूज़ होता, आई I mean ये वाला हुक होता या एपीआई कह लीजिए, तो मैं बहुत ईजिली उसको यूज़ कर सकता हूँ। एंड मेरा आई I mean आप खुद इमेजिन कीजिए, लेट से कभी ना कभी आपके पास कुछ ऐसा सिचुएशन आ गया जहाँ पे आपको कंडीशंस के अंदर या लूप के अंदर देखना है, भाई अगर ये ट्रू होता है then ये हुक जो है आप इसका यूज़ कीजिए, या डेटा तब मुझे चाहिए होगा, राइट। तो उस समय तो ये ऑब्वियसली आपका 110% बेस्ट केस सिनेरियो रहेगा, राइट। तो या दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही गाइस। जब ये स्टेबल होगा तब देखा जाएगा, बट फिलहाल अभी मैंने जो ढूंढा मुझे तो मिला नहीं। एंड अगर आपको लगता है कि स्टेबल हो चुका है, क्योंकि मेरे पास वर्जन 19 भी है यहाँ पे, अगर आप देखोगे here we have 19 and इसमें तो मुझे मिला नहीं वो, बट हाँ मुझे लेगेसी React एपीआई ज़रूर मिले, जिसमें से आप बहुत क्लियर देख सकते हो कि अभी जो फॉरवर्ड रैफ है ये लेगेसी के अंदर आ चुका है। एंड मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियो बनाया था, if you don't remember या अगर आपने नहीं देखा होगा तो आई हाईली रिकमेंड, ये देखो no more forward ref in React 19। तो React 19 में आखिर ऐसे क्या चेंजेस थे जो आपने अभी तक नहीं देखा हो, तो चीज़ें जो है मैं यहाँ पे बता देता हूँ। जैसे यहाँ पे भी एक React 19 करके जगह जगह पे होगा तो आप देख लीजिएगा उनको, ठीक है। तो आज का वीडियो भी इंपॉर्टेंट था एंड आई होप वीडियो ज़्यादा पसंद आया होगा आपको। एंड ये जो, अ, यूज़, अ, ए पी आई या use hook जो है ना, इसके बहुत सारे, अ, यूज़ केसेस है, जिसमें से मैंने तो आपको सिर्फ एक बताया, क्योंकि जैसे जैसे मुझे लगेगा हाँ इंपॉर्टेंट है तब मैं बताता जाऊंगा। बट एटलीस्ट अब आप useContext hook के बदले यूज़ का, अ, जो है, अ, यूज़ कर सकते हो। तो गाइस आपको आज का वीडियो कैसा लगा let me know in the comment section. Source code बिल्कुल फ्री है। एंड गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर, कमेंट कर दीजिए आपको वीडियो कैसा लगा, है ना। एंड अगर आप सब्सक्राइब कर देते हो तो मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। प्लीज़ बस आपका एक सब्सक्राइब दो सेकंड का काम है, सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कर दीजिएगा, बेल आइकन बजा, बजा दीजिएगा ताकि आप ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। सो गाइस मिलता हूँ मैं कल की वीडियो में, एंड बिलीव में कल का वीडियो बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है। So till then guys, thank you so much, take care.